यार अभी थोड़ी देर में मेरे चैनल पे अब तक का सबसे बड़ा गिव अवे आने वाला है। वो यार अब तक का सबसे बड़ा गिव अवे होगा मेरे चैनल का। उसमें आपको गुडीज एंड बाकी काफी चीजें मिलेंगी। तो यार चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन रखना, जैसी वीडियो आएगी उसको देख लेना और उसमें पार्ट ले लेना। Hey all, it's Btech Commerce Wallah. जैसे कि यार आप काफी लोग पूछ रहे थे कि भैया skill badge monsoon mission challenge क्या है, तो आज की वीडियो में डिटेल में आपको ये एक्सप्लेन करूंगा ये मिशन क्या है और इससे आप कैसे फायदा उठा सकते हैं। बहुत ही सही मिशन है आपके लिए ये, अगर आपको ज्यादा पॉइंट चाहिए, अगर आपको ज्यादा गुडीज चाहिए तो चलिए स्टार्टिंग से एक्सप्लेन करते हैं। सबसे पहले इसके बारे में पता चला Google Cloud Arcade Facilitator Program की वेबसाइट से। यहाँ पे ये चीज लिखी थी, want to earn some extra points, participate in the August challenge skill badge monsoon. Challenge का नाम है Skill Badge monsoon. तो यार इसका कॉन्सेप्ट ये है कि इसमें आपको कुछ स्पेसिफिक स्किल बैचेस को कंप्लीट करना होगा हर हफ्ते में। अगस्त में 4 वीक होंगे, हर वीक में कुछ स्पेसिफिक स्किल बैचेस खुलेंगे। और जैसे कि आपको पता है अभी तक का ये रूल था कि अगर आप 3 स्किल बैचेस करते हैं तो आपको 1 पॉइंट मिलेगा। बट इस पर्टिकुलर इवेंट में, इस इवेंट में जो स्किल बैचेस ओपन होंगे हर हफ्ते, उनमें अगर आप 3 स्किल बैचेस करते हैं तो आपको 2 पॉइंट्स मिलेंगे। अगस्त की फर्स्ट वीक के स्किल बैचेस ओपन हो चुके हैं, उसके बारे में आपको एक्सप्लेन करता हूं। और फर्स्ट वीक में 6 स्किल बैचेस हैं, तो मानो अगर आपने 3 करे तो आपको 2 पॉइंट्स मिलेंगे, अगर आपने पूरे 6 कंप्लीट करे तो आपको 4 पॉइंट्स मिलेंगे। ये मेन कॉन्सेप्ट है कि पॉइंट्स अब डबल हो गए हैं। पहले 3 स्किल बैचेस में 1 मिलते थे, अब 6 में 2 मिलेंगे। जैसे कि आपको पता है पहले का ये सिस्टम था, ये एक ओवरव्यू हो गया। अब जो मेन है उससे आपको शो करते हैं। तो एक ये मेन पोस्ट आया था, तो यहाँ पे मेन वही चीज लिखी है, हर हफ्ते अगस्त की पहली वीक से, पहली तारीख से 6 स्किल बैचेस ओपन होंगे और उनमें से अगर आप 3 स्किल बैचेस को कंप्लीट करेंगे तो आपको 2 पॉइंट्स मिलेंगे। और अगर आप पूरे महीने इस चीज को समझने की कोशिश करना, हर हफ्ते 6 स्किल बैचेस खुले तो 4 हफ्ते टोटल 24 स्किल बैचेस होंगे और हर 3 स्किल बैच में 2 पॉइंट्स मिल रहे हैं, तो अगर आप सारे पूरे हफ्ते के 24 स्किल बैच करेंगे तो आपको 16 पॉइंट्स मिलेंगे। और जैसे कि आपको अल्टीमेट माइलस्टोन का पता है कि मैक्सिमम आपके जो पॉइंट्स हो सकते हैं वो सिर्फ 25 हो सकते हैं मैक्सिमम। तो ये एक बहुत ही अच्छा चैलेंज है जिससे आप बहुत ही जल्दी ज्यादा पॉइंट्स को कलेक्ट कर सकते हैं। I hope आप समझ गए होंगे। हर हफ्ते 6 स्किल बैच ओपन होंगे और जब आप 3 स्किल बैच को करते थे तो पहले आपको 1 पॉइंट मिलता था, अब आपको 3 स्किल बैच के 2 पॉइंट मिलेंगे। तो एक हफ्ते में 6 स्किल बैच, मानिए आपने पूरे 6 कर लिए तो आपको मिले 4 पॉइंट्स। ऐसे आप पूरे मंथ में 4 वीक होंगे, टोटल 24 स्किल बैचेस होंगे, तो अगर आप सारे 24 करेंगे तो आपको 16 पॉइंट्स मिल जाएंगे। I hope आप कॉन्सेप्ट समझ गए होंगे। अब आप जितने भी करें उसके हिसाब से आप कैलकुलेट कर सकते हैं। और हर एक हफ्ते की एक पर्टिकुलर थीम होगी, जैसे इस हफ्ते कोई और थीम है, कौन सी थीम है मैं आपको शो करता हूं। और जो 6 स्किल बैच ओपन हुए हैं इस हफ्ते, उनमें से कोई भी एक स्किल बैच को अगर आप कंप्लीट करेंगे तो आपको एक नया बैच मिलेगा उस पर्टिकुलर थीम को शो ऑफ करने के लिए। बैच कहां शो होगा? आपकी Google Cloud स्किल बूस्ट की प्रोफाइल में। अब इस बार कौन से स्किल बैचेस खुले हैं वो मैं आपको शो कर देता हूं और सारे सॉल्यूशंस उन स्किल बैचेस के आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएंगे, तो उन्हें चेकआउट कर लेना। अब पता कहां से चलेगा कौन सी स्किल बैचेस ओपन है? दो तरीके हैं। एक क्विकलैब्स की जो लिंक्डइन का पेज है, यहां से आप देख सकते हैं ये 6 स्किल बैचेस हैं, इनके सॉल्यूशन आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे कंप्लीट। और बाकी दूसरा तरीका है क्विकलैब्स का यूट्यूब चैनल। वीक 1 का नाम है रेन ड्रॉप्स, जो थीम है जिसके बारे में मैंने बात करी थी, तो वीक 1 की थीम है रेन ड्रॉप्स और इसमें जो 6 स्किल बैचेस हैं इसमें भी दिखाए गए हैं, डिस्क्रिप्शन में भी गिवन है, मैंने सॉल्यूशन और सब कुछ दिया है, उसको देख लेना।
और जो डॉक है जिसमें ईजीएस स्किल बैचेस गिवन है उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी मेरे सॉल्यूशंस के साथ, तो उससे आप और स्किल बैचेस को कर सकते हैं। और आप इसमें भी देख सकते हैं नीचे वीक 1 के पूरे 6 स्किल बैचेस गिवन है। और या बाकी इस बार अगस्त में 3 गेम ओपन हुए हैं, लेवल 1, लेवल 2, लेवल 3 और ट्रिविया ओपन हुआ है। अभी आप स्किल बैचेस को कंप्लीट कर सकते हैं। बाकी 1-2 दिनों में मैं आपको 1 मिनट सॉल्यूशन प्रोवाइड करूंगा सारे लेवल्स का और ट्रिविया का भी। बाकी सारी इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, चेकआउट कर लेना। और इससे रिलेटेड अगर कोई और डाउट हो तो भी कमेंट करके पूछ लेना। आज की गिवअवे की वीडियो आएगी तो उसे भी चेकआउट कर लेना। ये अपनी short and to the point video थी, पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चलते हैं।